कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने जबलपुर में प्रधानमंत्री narendra modi और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान पर हमला बोलकर मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव अभियान का शंखनाद किया। प्रियंका गांधी ने कई मुद्दे उठाए और कहा कि मोदी की गालियों वाली लिस्ट से लंबी घोटालों की लिस्ट है।
कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने प्रधानमंत्री narendra modi और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान पर जमकर हमला बोला। शिवराज सरकार को भ्रष्टाचार व बेरोजगारी के मुद्दे पर आड़े हाथों लिया। कहा कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान घोषणावीर हैं। उन्होंने अब तक बाईस हजार घोषणाएं की हैं। इसकी जगह वो इतनी नौकरियाँ युवाओं को देते तो लोगों का कुछ भला होता। प्रियंका ने केंद्र की मोदी सरकार पर निशाना साधने के लिए एमपी के घोटालों का जिक्र करते हुए पीएम मोदी की गालियों वाली लिस्ट की तुलना की। कहा कि प्रदेश में व्यापम घोटाला, राशन घोटाला, शिक्षक घोटाला, पुलिस भर्ती घोटाला, खंडन घोटाला, कोरोना घोटाला, बिजली विभाग घोटाला, ई टेंडर का घोटाला, टीवी सेट का घोटाला, कितने सारे घोटाले हैं। मोदी जी ने गालियों वाली जो लिस्ट निकाली है उससे लंबी तो प्रदेश के घोटालों की लिस्ट है।
कि ये जो रिश्वत राज चलाया है इन्होंने, जिसकी वजह से जब आपको कुछ भी चाहिए होता है, चाहे आप नौकरी के लिए जाते हैं, चाहे आप छोटे से छोटे काम कराने के लिए निकलते हैं, तो आपको रिश्वत देनी पड़ती है। तो ये जो रिश्वत राज है इनका, जो घोटाला राज है इनका, इसको अगर आप आज बंद नहीं करेंगे तो आपके भविष्य को क्या होगा? ये सवाल आप अपने आप से पूछिए। घोटाले पे घोटाला हो रहा है यहाँ madhyapradesh में। राशन का घोटाला, स्कॉलरशिप का घोटाला, व्यापम घोटाला, शिक्षक पात्रा भर्ती घोटाला, पुलिस भर्ती का घोटाला, खनन घोटाला, कोरोना घोटाला, बिजली विभाग का घोटाला, ई टेंडर का घोटाला, टीवी सेट वितरण का घोटाला, कितने सारे घोटाले हैं। इतनी लंबी लिस्ट है घोटालों की कि जो मोदी जी ने वो गालियों वाली लिस्ट निकाली उससे लंबी तो ये लिस्ट है।
जबलपुर के ग्वारी घाट में मां नर्मदा का पूजन करने के बाद प्रियंका गांधी ने शहीद स्मारक में जनसभा को संबोधित करते हुए प्रदेश सरकार को महाकाल के मुद्दे पर भी घेरा। मूर्तियों के टूटने पर प्रियंका ने कहा, इन्होंने महाकाल को भी नहीं छोड़ा, नर्मदा मैया को नहीं छोड़ा, महाकाल मंदिर की मूर्तियों में भी पैसा खाया है, कहां जाकर रुकेंगे ये लोग। मेरे पास एक पंडित जी ने वीडियो भेजा था, उनका कहना था कि तेज हवा चलती है तो मूर्तियां हिलने लगती हैं। प्रियंका गांधी यहीं नहीं रुकी, उन्होंने बीजेपी पर धर्म की राजनीति का आरोप लगाया और कहा कि केंद्र में 9 साल हो गए, madhyapradesh में 18 साल हो गए, ये राजनीति बहुत आगे बढ़ चुकी है, आपकी जरूरतों को नकार रही है।
आपके जज्बातों को उकसाया जाता है। हमारे लिए हमारा धर्म सर्वोपरि है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि पब्लिक को बहकाया जाए, पब्लिक के जज्बात उभार कर वोट मांगा जाए। प्रियंका गांधी सिंधिया पर भी जमकर भड़की, बोली कि पिछले चुनाव में हमारी सरकार बनी थी, लेकिन जोड़ तोड़ करके पैसे लगाकर भाजपा के नेताओं ने हमारी सरकार तोड़ी और अपनी सरकार बना ली। बीजेपी के लोग सत्ता के लिए कुछ भी कर सकते हैं। हमारी पार्टी के भी कुछ लोग थे जिन्हें सत्ता चाहिए थी, वो कुर्सी के लिए विचारधारा भूल गए। प्रियंका ने दलितों और आदिवासियों पर हो रहे अत्याचारों पर भी भाजपा पर तंज कसा और कहा कि मध्य प्रदेश में आदिवासियों की दुर्दशा हो गई है, बच्चों, बुजुर्गों और दलितों पर अत्याचार बढ़ रहे हैं। एक किसान की कहानी सुनाते हुए प्रियंका ने कहा कि ये आपको सिर्फ अच्छा होने वाला है कहते हैं, लेकिन कुछ अच्छा नहीं हो रहा। शिवराज सिंह चौहान पर किसानों को मुआवजा बांटने के नाम पर चार हजार करोड़ का घोटाला करने का आरोप भी प्रियंका ने लगाया। कहा कि किसान के लिए सरकार ने कुछ नहीं किया, किसानों को फसलों के दाम नहीं मिल रहे। ओलावृष्टि में बीजेपी ने चार हजार करोड़ का घोटाला किया, किसानों को ओलावृष्टि का पैसा नहीं मिला, लेकिन इन्होंने पैसे बांट दिए। ये सरकार घोटालों और भ्रष्टाचार के लिए चली है।
18 सालों से ये सत्ता में है, तो आप सोचिए, जब इतने सालों से कोई सत्ता में रहता है तो एक आलस सा हो जाता है। वो सोचता है कि वो कभी सत्ता छोड़ने वाला नहीं है, कि वो निकलेगा नहीं सत्ता से। और ये इनके व्यवहार में स्पष्ट दिखने लगा है। जैसे कुछ दिनों पहले यहाँ आकर उन्होंने एक महिलाओं के लिए एक अनाउंसमेंट की, तो इसलिए की क्योंकि छह महीने में चुनाव आ रहा है। भाई तुम्हारी पांच साल से सरकार थी, तीन साल से तुम चले आ रहे हो, सरकार चला रहे हो, तो तुमने ये घोषणा पहले क्यों नहीं की? इस समय करने की क्या जरूरत है? तो ये इनका व्यवहार दिखा रहा है हमें कि ये सब कर्मकांड है। इनके दिलों में आपके लिए कोई आस्था नहीं है, कोई विश्वास नहीं है अपनी ही बातों पर। यहाँ आकर घोषणाएं करते हैं, उन्हें पूरा नहीं करते।
वो खबरें जो आपके काम की हैं।
वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है।
हर आम और खास से जुड़े मसले,
हर मसले का सटीक विश्लेषण,
हम करते हैं सत्य का अन्वेषण। dakhal news
आपके हक में।
आप देख रहे हैं dakhal news.